हुआ है गाइस विल्कम बैक टुमाइ यूटूब चैनल भी मेस ग्यान तो आज हमें इस्टडी करना है चैरक साहिता में सूर्थ इस्थ्यान के बारे में जिसमें हम अध्याय पहले डिसकस करेंगे जो कि हमारा दीर्ग जीविती हम अध्याय है ठीक है इसको हम चार पार्ट में पढ़ेंगे तो सब्सक्राइब हम इसका इतिहास पढ़ेंगे मारव मतलब आयरवेद आउतरन उसके बाद हम सट पदात विज्ञान सट पताद विज्यान के बारे में पढ़ने के बाद हम धातुस सामा तथा त्रिदोस विज्यान पढ़ेंगे उसके बाद हम द्रब्व वर्गी करन द्रब्व का वर्गी करन उसके बाद हम आउसदी और चिकित्सक तो ये पांच पार्ट में पढ़ेंगे इसको तो चलिए शुरू करते हैं आज का मलब हमारा दीर्ग जीवती अध्ध है सब पहले हम डिस्कस करेंगे जो हमारा बताया गया है चतुसकों के बारे में ये है ठीक है तो आठ पार्ट में विभाजित किया है 8 चतुसक कहाते हैं देश चतुसक, सवास चतुसक, निय лишь सब् Дेश चतुसक retu, कल्पना है रोक चतुसक, यूजना चतुसक अनपान चतुसक और संगर्डर सब में जो एक से लेके साथ तक जितने चतुस बताएगे इसमें चार-चार अध्याव का वर्डन आता है जब कि मारा संग्रहद में दो अध्याव का वर्डन आता है मतलब यह फोर इंटु सेवन टूंटी एट और दो इस संग्रहद का चैप्टर मिला के मारा 30 चैप्टर सु उसके बारे में अध्यायम व्याख्यास्मयाम या महा इति या इसमाय भगवान आत्रेया तो अध्षब से मंगल कर लेने के बाद सरवप्रथम दीर्ग जीवती नामक अध्याय की व्याख्या कर रहा हूँ ऐसा भगवान आत्रेया ने कहा ठीक है तो यह इन्होंने बताए क कि अध्षब से मंगल कर लेने के बाद मैं देविवती अध्याय नामक की व्याख्या कर रहा हूँ या उसको डिस्क्राइब करने जा रहा हूँ ऐसा भगवान आत्रेयने कहा तो सबस्पहले हम देखते हैं भेस्चतुसक जो हमारे टॉपिक है मलब जिसके बारे में हमको प अध्याय बारे में आठों चतुसकी बारे में बता दूँगा ठीक है तो असला सवले भेस्चतुस क्या है उसको बैद्धान में रखना है और एक्जाम में आए तो इतना मतलब मन में रहे कि इसको आप लिख सके हैं तो भेस्चतुसको तो जैसा कि मैंने पहले बताया कि इस है अर्वलग network फर्ज सेकेंड ठर्ड और फौर्थ जो चैप्टरस हैं इसमें चाऱ चैप्टरस आते हो हैं पहले से लेके चौ्थे तक पृत्खम अध्याय जो है इसका देर जीवन है देर्ग जीवतियत contrad tentar रहे है जो हम पढ़ रहे हैं तो प्रतम अध्या 10 दीर्ग दिर्वेड की इसमें दिर्व जीवन के उब्देश के बाद दिर्वन को कायम रखने के लिए धर्म आर्थ व्हाम और मौच इस अता हारोग ग्यान प्राप्ति के लिए आयरवेद की जिग्यासा उत्पन हुई आयू का परिग्यान ही आयरवेद है ठीक है अता इसमें आयू का वर्णन किया गया है और इसमें आयू का भी वर्णन किया गया है विदधातु ग्यान लाब विचार और सत्ता इस अर्थचतु उसमें प्रिक्त है यहां के यहां आयू के ज्ञान लाब विचार और सत्ता पर विमर्स किया गया है ठीक है तो यहां पर जो इस चैप्टर समें बताया गया है दीर जीवती उसमें आयू के ज्ञान आयू के लाब आयू के विचार और आयू के सत्ता पर विचार विमर्स किया जब हमें पता चल जाता है कि आयू क्या है तब हम उसके लाब और सत्ता पर विचार प्रारंब या विचार शुरू करते हैं अता इस अध्या में 60 पदातों का दिर्ग दर्शन करा कर आयो को अच्छुन रखने वाले तरव्य को गुड कर्मों का विचार किया गया है तो इसक करना इसमें दर्व्य कर्मों का विचार किया गया है मतलब अपामार मर्वटंड अरकबदी उसमें क्या है श्रीज सुध करने वाले दर्व्य का वरनन किया गया है चौद्य अध्या में 600 कसाय कल्पना का वडन किया गया है इस प्रकार भेशजों में से परिपूर प्रतम चार अध्याओं को भेशत चतुसक कहा जाता है ठीक है तो यह हो गया भेस चतुसक यह फेसद चतुसक उसके बाते हम देगे इसमें 5-8 अठ्धाय है तो 5-8 तक अध्धाय बताएगे इसमें आईरवेद दीर जीवन के लिए दो लक्षों को अपने सामने रखता है जो आयरुवेद है वो दीर जीमें के लिए दो लक्षों को अपने सामने ढखता है ये स्वास्त, पुरुस के स्वास्त का सररक्षण किस प्रकार होता है ? या उब्देप सरुपतम अभाश सकता है तो स्वास्त जो पुरूस है जो व्यक्ति स्वास्त है उसके स्वास्त मलब उसको स्वास्त कैसे बनाया रखना है या उसका सर्णचड कैसे करना है उसको बीमार नहीं होने देना या रोगी नहीं होना देना उसका उब्देश किया गया है उसका सरपता उब्देश आवस्चक है था भेसत चतुस्क वर्णन के बाद स्वास चतुसका वर्णन परम आवस्यक हुआ मानव सरीर के प्रकृतिक कारियों को प्रकृत कर क्रम में चलाने के लिए भोजन की आवसकता होती है जो हमारा मानव सरीर है उसको प्रकृतिक कारियों को प्रकृत कर क्रम में चलाने के लि specific sequence में जैसे चलता हाज है वैस echelת užका जले उसके यह में भोजन की ह Carnegie यह जी आभागर्जन उओस्वास्थ मात्र में फ्राक्रित रूप में नहीं सकता अगर यह में बोजन में इस मातिरा इसे हैं उप्रागर्फित रूप में नहीं जाकता है। अधा पांचवे अध्या में मात्रा सीती का वड़न कर छटे अध्या में तस सीती अध्याई का वड़न किया गया है तो पांचवे अध्या जो हमारा है वो उसमें मात्रा सीती अध्याई का वड़न किया गया है जिसमें आहार की मात्रा अगनिबल का संबन ये सा आहार के जिद्रप, अंजन, धूम, पन ये सारे बताए गया है, रितुचरिया बताईगी है, और तस्वा सिती में रितुचरिया के बारे में वणन बताए गया है, भोजन के बाद भुक्त पदातों का परिवलतन शरीर में अनेक विद्ध होता है, जिससे प्रसाद धातु और किट भ भाग होता है, या सार भाग जो होता है, वो सरीर को की पुष्टी करता है, और किट भाग सरीर को दूसरी करता है, इसको उनको सरीर से त्याग करना चाहिए, निकालना चाहिए, इन हे पतातों का त्याग करने के लिए माना सरीर के अंतरगत अंदर एक प्रकार की समवेदना होती है जिसे आयर्वेद वांग में में वेक कहा जाता है ठीक है सारेरिक क्रिया कलाब जन अनेक विद समेदना सरीर में होती रहती है वे सभी समेदनाय वेक सब्द के अंतरभूत होती है तो जितने और बहुत स्वास्त के लिए हम धारण करते हैं या हानिकारक हो प्रकार की वीगों का वरणद सात्वेयरATHAN किया गया है तो इन जो दोनों प्रकार का वर्णन जो बताया गया है, वो सात्में अध्याय में किया गया है, जो किया मारा है, ना वेगान धार्नियम अध्याय में, तो इसमें हम अधार्नी वेग वर्णन और धार्नी वेग के बारे में पढ़ेंगे, उप्री निर्दिस्ट सभी क्रियकल आप इंद्रियों द्वारा ही निश्पन होते हैं आता आठवे अध्याय में इंद्रियों के स्वारूप एवं कार्यादी का वर्ण कर स्वद्वृत और उसके अनुस्ठान का वर्ण किया गया है तो जो भी ये क्रिया क्लाप होते हैं उसमें इंद्रिया ये सब इंद्रियां तो यह हो गया मारा स्वास्चतिक चतुसक पहला हमने देखा ता भेसा चतुसक में दीर जीवती अध्याई उसके बाद हम दिने देखा गा अपा मार वे टंडुली अध्याई थर्ड चैप्टर हमने देखा था अरकवधियम अध्याई जिसमें हम 600 कसाय की बारे में पढ़ेंगे उसके बाद हम स्वास चतुसक में इंटर करते हैं पान से आठ तक जिसमें हम पढ़ेंगे मात्रा सीतियम अध्याय उसके बाद तस सीतियम अध्याय उसके बाद हम देखेंगे नावेगा अंधारणियम अध्याय बारे में पढ़ेंगे इंद्रियों के बारे में पढ़ेंगे इंद्रियों की पूर्टि का अरंब खड़ता है ठीक है वो स्वास संद्रतन है जो कि हमारा स्वास चतुस्क में complete हो गया अब दूसरा हम रोग प्रसमन वो हम देखेंगे निर्देश चतुस्क में तो यहां चतुस्क आयरवेद के दूसरे प्रयोजन रोग प्रशमन की पूर्ति का उपकरम्ब आहरम करता है मतलब यहां से रोग प् परिचारक यहां आवसत किस प्रकार का होना चाहिए जो चिकित्सा करते हैं उस चिकित्सा के लिए वैद जवड रोगी परिचारक यहां आवसत किस प्रकार का होना चाहिए इसका नवे अध्याय में संचेप में वर्ण कर दसवे अध्याय में विस्तार से वर्ण किया गया नवे अध्याए में हम संचेव से उन्य बतायाएं उनके बारे में बता दिया गया है अध्या को नव का नाम है एंगा है इसमें हम में हम चिकित्सा के चतुस्पात पढ़ेंगे चादधा के बारे में विशेस, विचार का वर्णन देखेंगे पिर 10 में अध्या में हम देखेंगे महा चतुस्पात अम अध्याय जिसके हमनुस की तीन इच्छा होते हैं उनका वणन कर चिकित्सर संबंदी कुछ अवस्चक सिदान्तों का निदेश ग्यारवें अध्याय में और बारवें अध्याय में शरीर के मूल बूत वात पित कफ के प्राकृत हैं व्यकृत कार्यों का निदेश किया गया है तो अध्याय जो ग्यारा है उसमें उसकों तिस तैसनियम अध्य है और जो हमारा बारवाद है वो वात कला कलीयम अध्य है उसके बाद हम देखते हैं कलपना चातुस क्या है तो इसमें 13-16 तक अध्या है इनमें करम से स्नेह कलपना, स्वेथ कलपना, उपकलपनी उसके बाद हम चिकित्सा प्रभीतियम अध्या के बारे हम देखें रोग चैतुस में 17-20 इसमें आता है कियंता सिर्सियम अध्या है फिर हम योजना चैतुस में देखते हैं इसमें 21-24 तक अध्या है इसमें करम से आट प्रगार के निंदित पुरुसों का वर्णान है, मनलब अश्ट निंदितियम अध्या पढ़ेंगे लंगन के बारे में पढ़ेंगे लंगन ब्रिणय मध्या है संतरपणियम अध्या और विधी सोलितियम अध्या है तो यह हमारा 24 योजनर चतुस्क हो गया, सात्वा है हमारा अनपान चतुस्क, इसमें 25 से 28 अध्याएं हैं, इनमें करमसा जिस प्रकार मनुस एवं रोक की पत्ती होती है, उसका वर्णन रसों के विशे में अनेक वाद विवाद अनपान आधी का निणे कर, अनपान विधी के बाद विवित आसित पीत अनपान के विविन परिवर्तनों का गुड़ एंदोस परताएंगे, तो अध्याएं जो हमारा 25 है, वो है यज्जा पुरिसियम अध्याएं, अध्याएं हमारा 26 जो है वो आत्रे भद्र कापियम अध्याएं, आत्रे भद्र कापियम अभ्याएं, मारे जो 27 है वो अन पान विधियं अध्या में आता है Baghdad Eh अन पान पानिय अध्या जैब्टर के बाद विवित आसित पीछते हैं में अध्याएं उ conti's इसवे में देखेंगे दस प्राणा प्राणा आतनिय मद्याम लगई डस प्राणा आतनों के में कुल नद पढ़ेंगे उन्तिस्वे में 10 प्रान आयतन कवर्णं कर्ण चिकर्ष को लखण क्या थ्यूंत रुद्धय और ऑज शोर वर्ण कर और कि यह झूफत रही तो तो यह देख लिया कि ऋसमें हमें क्या क्या पढ़ना है और कौन भर से चैप्टा से इंक्लूडेटेने इस्में ठीक और सेंगय सेवा के बारी हम भी देख लिया तो नेक्स्टुडिय मने आयरवेद वत्रण मतलब इतिहास देखेंगे तो मिलता है ने स्टुडियो में तब तक के लिए धन्माद लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए तब तक लिए धन्माद